हेलो बच्चों, welcome back to your channel KNOWLEDGE IS POWER। ठीक है, तो अभी हम जो लाइंस एंड एंगल्स का जो चैप्टर है आपका introduction पार्ट टू उसका करेंगे, चैप्टर नंबर फाइव का, जो लाइंस और एंगल्स के ऊपर। सो लेट्स स्टार्ट इट। तो ये जो मेनली आपका जो पार्ट टू है ये ट्रांसवर्सल लाइन के ऊपर है। तो ट्रांसवर्सल लाइन क्या है पहले हम समझते हैं। A transversal is a line that intersects two or more lines at at distinct points. Okay, ये ट्रांसवर्सल लाइन है और ये ट्रांसवर्सल लाइन है। ओके, ये जब दो या तीन, यहाँ पे तीन लाइन भी आप खींच सकते हैं, जैसे ये तीसरा लाइन है सपोज, या ये तीसरा लाइन है, जो दो या उससे ज्यादा लाइन को क्रॉस करता है और डिफरेंट पॉइंट्स पे वो क्रॉस करता है, जैसे यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है, ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स है, ठीक है, तो डिफरेंट पॉइंट्स पे क्रॉस करता है तो उसको ट्रांसवर्सल बोला जाता है। एक लाइन है और डिफरेंट लाइंस को क्रॉस कर रहा है और ये जो पॉइंट्स में वो क्रॉस कर रहा है और उसको टच कर रहा है, ठीक है, इंटरसेक्ट कर रहा है, मतलब that is a intersection. Okay, so इसको ट्रांसवर्सल बोला जाता है। तो ट्रांसवर्सल जब बन, एक दो लाइंस को क्रॉस करता है तो डिफरेंट एंगल्स क्रिएट होते हैं, तो इन एंगल्स का भी नाम है और इसका, इस एंगल्स का नाम जानते हैं और इनका प्रॉपर्टीज भी आज जानते हैं। तो ए, दो ऑप्शंस क्रिएट होते हैं जब ट्रांसवर्सल दो नॉन पैरेलल लाइंस को क्रॉस करता है, मतलब दो लाइन, सपोज ये एक लाइन है और ये एक लाइन है, ये दोनों पैरेलल नहीं है, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन ये है या दूसरा पॉइंट ये है, जब दो पैरेलल लाइन को क्रॉस कर रहा है, ये दोनों पैरेलल है और इनको वो ट्रांसवर्सल क्रॉस कर रहा है, तो आपका ये एक पॉइंट क्रिएट होता है। तो इसमें प्रॉपर्टीज अलग है, इसमें प्रॉपर्टीज अलग है। तो अभी जानते हैं कि इस एंगल्स को क्या बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए, जैसे ये एंगल है और ये एंगल है, ओके, ये दो एंगल जैसे क्रिएट हो रहा है, या फिर इस साइड में ये और ये, ये एंगल क्रिएट हो रहा है। फिर आप दूसरे कलर में देखते हैं, ये और ये, सेम वे ये जो ब्लू वाला एंगल है, ये वाला और ये वाला, ओके। ये जो मैंने दिखाया आपको यहाँ, ये दो, ये ब्लू दो और ये आपका पिंक दो, इनको बोलते हैं कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, ओके। यहाँ इसको बोलते हैं कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल। सेम वे यहाँ भी आप दिखा सकते हैं इसको, ये सब कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स है, राइट। तो यहाँ पे आप डिफरेंट कलर में दिखाएँगे तो ज़्यादा अच्छा से पता चलेगा, ठीक है। तो जैसे ये, ये है और ये है और एक क्रिएट होगा ये, ओके, ये और ये, ये सारे कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स है।
जहाँ नॉन पैरेलल लाइंस को ट्रांसवर्सल क्रॉस करता है तो इसमें कोई ऐसे रूल नहीं है कि करस्पॉन्डिंग एंगल्स का कोई रिलेशन का कोई नहीं है। बट जब पैरेलल लाइंस को क्रॉस करता है तो करस्पॉन्डिंग एंगल्स का जो मेजरमेंट है वो इक्वल होता है, ठीक है। जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स है ये सब इक्वल होता है, इसका जितना भी मेजरमेंट होगा इसका उतना ही होगा इनके सब parallel lines. Non parallel lines में ये जैसे नॉन पैरेलल लाइंस है तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, ये एंगल कुछ भी साइज के हो सकते हैं, कुछ भी मेजरमेंट्स के हो सकते हैं। दूसरा एंगल्स कौन से है? दूसरा एंगल्स आपका है इंटीरियर एंगल। इंटीरियर एंगल कौन सी है? ये जो मैं आपका मार्किंग कर रहा हूं ये चार आपका इंटीरियर एंगल्स है, राइट। ये चार आपका इंटीरियर एंगल्स है, यहाँ भी ये चार आपका इंटीरियर एंगल्स है। और दूसरा कौन सा है? ये इंटीरियर एंगल्स हो गया। अब एक्सटीरियर एंगल्स कौन सा समझते हैं? एक्सटीरियर एंगल्स कौन सी है? ये जो चार है आपका बाहर बाहर जो चार एंगल है वो एक्सटीरियर एंगल्स है, राइट। इसको बोलते हैं एक्सटीरियर एंगल्स। ये आपका हो गया। अब ऑल्टरनेट एंगल्स किसको बोलेंगे? ऑल्टरनेट एंगल किसको बोलेंगे? तो ऑल्टरनेट एंगल ऐसा है कि आपका जैसे ये एंगल है और ये एंगल है, ठीक है, ये एंगल है और ये एंगल है, ठीक है, ये आपका ऑल्टरनेट एंगल्स है। जैसे ये है और इधर ये है, राइट। तो ये सब ऑल्टरनेट एंगल है जो ट्रांसवर्सल के दो अपोजिट साइड में फॉल करते हैं। मतलब एक ट्रांसवर्सल के इस साइड में फॉल करेगा, एक इस साइड में फॉल करेगा, तो उसको आपका ऑल्टरनेट एंगल्स बोलते हैं। ये इंटीरियर ऑल्टरनेट एंगल्स है, एक्सटीरियर ऑल्टरनेट एंगल्स है, राइट। ये आपका एक्सटीरियर ऑल्टरनेट एंगल्स है, ये इंटीरियर ऑल्टरनेट एंगल्स है। तो ये आपको अभी समझ आ गया। तो अभी और कुछ एंगल्स का भी नाम करते हैं, मेनली यही चार एंगल है, ठीक है। और दूसरा है आपका वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, जो पहले भी आपने पढ़ा था। जब दो लाइन क्रॉस करते हैं तो ये जो अपोजिट एंगल्स है उसको बोलते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, जो आपने जो पार्ट वन में भी मैंने आपको बताया था। ये सारा वर्टिकली अपोजिट एंगल्स है, ठीक है। ये दोनों, ये दोनों, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स है। और क्या एंगल है? या ये जो दो एंगल है ये, ये आपका है interior angles on the same side of the transversal, interior angles on the same side of the transversal. ये interior angle on the same side of the transversal जो है ये आपका नॉन पैरेलल लाइंस के लिए तो कोई प्रॉब्लम, कुछ रूल नहीं है, बट पैरेलल लाइन में ये दोनों एंगल एक दूसरे के सप्लीमेंट्री होते हैं। क्या होते हैं? सप्लीमेंट्री होते हैं। ये पर एक दूसरे के सप्लीमेंट्री होते हैं, यानी कि दोनों को मिलाओगे तो 180 डिग्री होना चाहिए इनके सब parallel lines. Okay, only for parallel lines.
ये आपका पता चल गया। और ऐसे कुछ इसमें नहीं है ट्रांसवर्सल का, यही आपका चार पाँच एंगल्स है जिसको लेके आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है, चाहे आपका exercise में हो चाहे एग्जाम्स में हो। सो, आज के लिए ही इतना ही। सो, आगे हम आ, जो है सिक्स में मिलेंगे, यानी कि चैप्टर सिक्स में मिलेंगे, right. Till then good bye, stay tune, और इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.